दोस्तो आज हम बताने वाले हैं 11th और 12th से related topic Henry law क्या होता है Henry law मान लेते हैं कि ये तालाब है और ये डस्टर है ये जो डस्टर है ये लकडी का बना हुआ है लकडी दूसरा चीज न समझेगा और जब इस डस्टर को ऐसे छोड़ देंगे इस तालाब में तो पहले तो ये डूबने लएगा और डूबने के बाद फिर ये तैरना सुरू कर देगा बहुत सारा चीज डूबने के बाद तैरता है तब समझ में आता है इंसान का वजूद कुछ नहीं है वजूद उसके आत्मा का है तो ये डस्टर जब छोड़े दूबा फिर ये तैरने लगा इसको एक फिंगर से प्रेस किये तो नीचे गया दो फिंगर से प्रेस किये और नीचे गया तीन से प्रेस किये और नीचे गया इसी के ऊपर बैढ गय तो ये नीचे ह वोड डिजॉल्ड इन लिक्वीड इज डायरक्ली प्रोपोर्शनल तू दा प्रेसर इजर्टेड वाई दा गैस ओभर लिक्वीड आट कॉंस्टेंट टेम्परेचर यही हेंडरी लोह है जो लेविथ में जानना था इसी को डाल्टन भाया जो हेंडरी के दोस्त थे उन्हों इसको मोडीफाइड किया मोडीफाइड मोडीफाइड नहीं और उन्होंने बोला कि जो भी सॉलूबिलिटी ऑप गैस है डिजॉल्ड इन लिक्वीड वो डायरक्ली प्रोपोर्शनल होता है मोल फ्रेक्शन का यानी जितना ज्यादा प्रेसर अपलाई करेंगे उतना ज्या जितना नीचे जाएगा प्रेसर उतना ज्यादा रहेगा और जितना उपर जाएगा प्रेसर उतना कर जैसे जुनियर क्लास में बहुत प्रेसर रहता है साइंस पढ़ना है सोसल साइंस पढ़ना है हिंदी पढ़ना है संस्कृत पढ़ना है मरल साइंस पढ़ना है मरल साइं इसलिए इंसान गलती सही लेता है तो उसमें या तो physics, chemistry, maths या physics, chemistry, biology और उसमें भी एक जाम के एक दिन पहले biology पढ़ता है बहुत उपर चले गए तो पढ़ने का जुरुत ही नहीं है यानि जैसे जैसे उपर जाएंगे प्रेशर कम होगा और जैसे जैसे नीचे जाएंगे प्रेशर बढ़ते जाएगा तो यहां पर हेंडरी भाईया जो है वो अपना mathematical expression दिये थे कि PA यानि partial pressure of the gas वो directly proportional है मूल प्रेक्शन के अजब proportional हटाएंगे तो constant लाएंगे जिसको के एच बोलते हैं हेंडरी constant जितना ज्यादा केज का वैलू उतना कम solubility गैस का liquid में हेंडरी लॉप हमारे जीवन में कहां अप्लाइड होता है सबसे पहले आते हैं समुद्री गोता खोड असक्यूबा diver diver डाइवर नहीं जब वो समुदर के नीचे जाता है नीचे तो जाता है क्यों जाता है वहीं जाने जब वो नीचे गया तो pressure बढ़ गया बहुत सारा gas उसके blood capillaries में dissolve गोतिया और नीचे गया तो नीचे ही नहीं रहेगा वहां से उपर आया जैसी उपर आया तो pressure घट जाएगा solubility of gases in blood capillaries वो घट जाएगा प्राइवर जैसी नीचे से उपर आया तो बहुत सारा ग्रैस जो उसके ब्लड के अंदर डिजॉल था सारा ग्रैस अचानक से बाहर निकलने रखता है जो कि प्रेसर ब्लड जाता है वैसा कंडिशन में उसको जर्ख फिलोता है उसमें एर बबल्स आ जाता है जिससे उसको पे हिलियम रोल जो है हिलियम का होता है हिलियम जो ऑक्सीजन सिलेंडर में डाला हुआ है वो सारे ग्रैस को स्मूथली बाहर निकालता है उसका ब्लड में सॉलूबलिटी भी कम होता है तो यहां हेंरी लो कैसे आया है हेंरी लो आया कि जब ऊपर आय तो प्रेसर कम हो गया जब by drinking Mountain Dew, और Mountain Dew के बारे में तो जानते ही हैं, डर के आगे जीत है, और जो X की यादिला है, वो अरी जीत है, तो यहाँ पे Mountain Climber, Climb on the Mountain, by drinking Mountain Dew, and reaches at Apex, तो परतारोही सबसे टॉप पे पहुँच गया, Apex पे पहुच गया, Apex का नाम तो सुने ही होंगे, सखलता का सिखर, जहाँ पहुचने के बाद सखलता जरूर मिलती है, जैसी वो टॉप पे पहुचा, सारा प्रेशर खतम, प्रेशर घड़ जाता है, सारा टेंसन भी खतम, वहाँ पे, और उसके बाद उसको ब्रिदिंग प्रॉब्लम होना शुरू हो जाएगा, और वह इंसान उसका दिमार काम नहीं करेगा, कभी भी वह वहाँ से जंप मार सकता है, उसको बोलते एनोसिया, तो कि वहाँ जाने के बाद ऑक्सीजन थोड़ा कम डिजॉल होगा, तो यहाँ हेन्री लोग कैसे आया समझ गया, ऊपर जाने से प्रेसर घटा, जिससे ऑक्सीजन का सॉलॉबिलिटी ब्लड में कम हो गया, तीसरा थमसब, पेपसी, मिरिंडा, यह सम्में कार्बन डिउपसाइड गैस पूरे प्रेसर के साथ दिजॉल करवाया जाता है, जितन इस हेन्री लोग का лी टेशल क्या है? परला चीज़ तो समझ लीजिए कि जैसे हम जब आक्सीजन लिए तो आक्सीजन कैसे लिए तो पता ही है, नौस्ट ilgili यह जैसे लीटान की यह उसी व्रॉंकर अर्ध कैल्दर Gला, और वहां की बाद जो है बाहर नहीं आ रहा है, पू कि पीचर स्टेइ के दिन जो ज़ाज उताता है बढ़ियां सब केख लाता है थम सब पेपसी का बड़ा बड़ा बोटल भी लेएा बोला कि आज हम दोग टीचर स्टेर मनाएंगे टीचर भी इंतेजार में है कि बढ़ियां सब कटने वाला लेकिन बच्चा लुड़ न खाये रूप्या का जब पेपसी खड़ दे उसको जोड़दार सेट किये, क्याप को उड़ाए और वहां से यदि गैस बाहर ना आए, तो क्या मैं उसे पी जाऊंगा? नहीं, क्यों नहीं पीऊंगा? क्योंकि डर है पता नहीं क्या है इसमें, यहां पे यह गैस आयोनाइज हो गया विशेज जामकारी मिलने पे आज की लिए इतना ही धन्यवाद